हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मीना ने बताया कि शिवगन से आ रहे थे तब सड़क पर दो पशू लहु लुहान हालात में घायल पड़े नजर आए हमने तदकाल अन्यकार करताओं सरे टोल प्लासा पुलिस प्रशासन को सूचना दी मीना ने बताया कि वो और उनके साथी दोनों ने मिलकर घायलों को साइ रहे थे जगा जगा से रक्त बहरा था पशू एम्बुलेंस अहित समय पर उप्चार नहीं मिलने के कारण फोर लाइन हाइवे पर कई कठनाईयों कर सामना करना पड़ा बाद में कारेकरताओं को तो एकद्रित कर दिया गया लेकिन पशू एम्बुलेंस की वेवस्ता नही पर उप्चार नहीं मिल पाता है कई पशू सड़कों पर ऐसे ही लखुलुखान हालात में पड़े मिलते हैं उनको नीजी वाहन से गोशाला पहुचाना भारी पड़ रहा है सरकार के त्वारा लाखों रुपए खर्च करने के बावजूद पशू सुरक्षित नहीं है सड में केंद्रवर राजी सरकास है जिला प्रशासन ने भी कोई ठोस कदम नहीं उठाया है वर्षों से एक ही मांग को लेकर मांग उठ रही है फिर भी कोई विवस्ता नहीं होना दुर्भा के पूर्ण है मही मीना ने तमाम अधिकारी नेता गण सत्ता धारी पदर दिकारियो को ग्याबन भेज कर मामले से अगत करवाया गया फिर भी कोई विवस्ता या सुनवाई नहीं हो रही है दो घंटे की देरी के बाद स्वयम के खर्ट से पारडीयम वाहन को बुला कर घायलों को ख्रेन वकारिकरताओं की मदद से वाहन में रखवा कर पांच्रा पोल गौश प्रवीन कुमार, दनेश कुमार मीना, अशोक कुमार वागरी, मेधा राम मीना, हितेश कुमार, प्रवीन कुमार, दनेश घाची सहित, टोल कर्मी उपस्त रहे जागरुक्तिवे के पोसालिया से कलपना माली की रिपोर्ट